नारद जी अपने पूर्व जन्म की कथा बताने लगे। व्यास जी, पूर्व जन्म में हमारी माताजी एक दासी थी, घर घर जाकर के बर्तनों को साफ करती थी और बर्तनों को साफ करके जो भोजन की व्यवस्था बनती थी उस भोजन को पाकर जीव का पार्जन करती थी। आहा। नारद जी कहते हैं व्यास जी, हाँ हाँ ठीक है, उन्हें बैठे रहने दो, इतने ही के लिए भूत चढ़े थे आगे आने के लिए। हाँ, बैठे रहने, बस बैठ जाना, बैठ जाना। अच्छा, भूत प्रेत भी बहुत समझदार हैं कि आगे बैठने कहां मिलेगा और कहां नहीं मिलेगा। बोलो जय सिया राम। बैठ जाओ बैठ जाओ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ऐसा तो होते ही रहता, भगवान की बड़ी कृपा है। भूत प्रेत भी बहुत समझदार है, उन पर भी ईश्वर की बड़ी कृपा है, वो समझ गए। अब कोई बात नहीं, अब बैठ जाओ। वेदव्यास जी, हमारी मां घरों घरों में जाकर के भोजन बनाती, सेवा करती, गौशाला में सेवा करती, तब जाकर भोजन की व्यवस्था होती। हाँ हाँ, अच्छा जी। एक बार गांव में संतों का आगमन हुआ। संतों की सेवा में व्यास जी हमारी माता जी की हमारी सेवा लगाई। अवस्था तो हमारी छोटी सी थी, छोटी अवस्था में ही लेकिन हमें संतों का संग मिल गया, सो काम बन गया। संत महात्मा रोज भगवान की कथा सुनाते। नारद जी बोले महाराज हम रोज बड़े भावपूर्वक भगवान की कथा सुनते। आहा। संत महात्मा रोज पूजा के लिए पुष्प मंगाते, हम नन्हे नन्हे छोटे छोटे हाथों से तोड़ करके लाते और महात्माओं को पुष्प दे देते, फूल दे देते। महात्मा सुबह शाम कीर्तन गाते। नारद जी बोले महाराज हम छोटे छोटे हाथों से ताली बजाकर कीर्तन गाने लगते। आहा। महाराज फिर क्या हुआ? चातुर्य मास महात्माओं ने काटा और जब 4 महीने पूरे हो गए तो महात्मा जाने लगे। और जब महात्मा जाने लगे ना तो नारद जी बोले महाराज जैसे ही महात्मा जाने लगे सोई आहा हा, नारद जी बोले हम भी पीछे पीछे से जाने लगे। महात्मा बोले कहां जा रहे हो? तो हम नन्हे से तो थे ही, छोटे से बालक। नारद जी बोले महाराज हमने महात्माओं से कहा जहां आप जा रहे हैं वहीं हम जा रहे हैं। अच्छा जी, पर बेटा तुम्हारी माताजी सुनेगी तो क्या कहेंगी? हमने बालक को सेवा में लगाया और हमारा बालक सेवा में लगने की बजाय महात्मा हमारे बालक को बाबा बना करके ले गए। और महाराज एक बात बताएं, माताओं को सबसे ज्यादा टेंशन होती है कि बेटा बाबा ना बन जाए। हाँ, बेटा उपद्री हो जाए, बेटा गुंडा हो जाए, माताओं को कोई टेंशन नहीं है, पर बेटा अगर बाबा हो गया ना, माताओं की धड़कन तेज हो जाती। बोलो जय सिया राम, जोर से बोलो। आहा। तो नारद जी कहते महाराज हमने महात्माओं से कहा कि हमारी माताजी तो आज्ञा देने वाली है नहीं। तो महात्मा बोले देखो बेटा, अगर माताजी आज्ञा नहीं देगी तो हम नहीं ले जा सकते। महात्माओं ने एक माला निकाली, माला दे दी, बेटा इसी का जाप करना और जब माताजी आज्ञा दे दें तब आ जाना। नारद जी बोले ठीक है महाराज। वह नन्हा सा बालक वापस घर पर आ गया। व्यास जी घर पर आते ही हमने माला का भजन करना प्रारंभ कर दिया। अब तो सुबह शाम 4-4 घंटे भजन करने लगे हम। तो जहां 4-4 घंटे भजन करना प्रारंभ किया, सोई माताजी की धड़कन तेज हो गई। क्या हे भगवान बेटा बाबा ना बन जाए। तब तक घर में ज्योतिषी बाबा आए। ज्योतिषी बाबा को देखकर नारद जी बोले महाराज हमारी माताजी बोली पंडित जी और तो सब ठीक है, अब तो कृपा करके हमारे बेटा की शादी का मुहूर्त बताओ। बढ़िया छोटी सी रुंझुन करती हुई दुल्हनिया घर पर आ जावे तो सब झंझट खत्म। नारद जी बोले व्यास जी हम भीतर बैठे बैठे सुन रहे थे कि माताजी हमारी शादी की बात कर रही। नारद जी बोले हमने मन ही मन भगवान से प्रार्थना की कि हे भगवान कहीं माताजी गले में ये घंटी ना डाल दे शादी की। और महाराज शादी की घंटी बड़ी खतरनाक, जिनको लग गई वही जाने। बोलो जय सिया राम। जिनकी शादी नई नई होती है तो 1-2 साल तक तो धर्म पत्नी चंद्रमुखी नजर आती है। नई नई शादी जिनकी होवे 1-2 वर्ष तक धर्म पत्नी चंद्रमुखी नजर आती है। कोई पूछे अरे महाराज हमारी धर्म पत्नी एकदम चंद्रमुखी है, 3-4 साल बीत जाएं तो जो चंद्रमुखी नजर आती थी फिर वही भद्रमुखी नजर आती। तो जहां 6-7 साल बीते वो छोटे छोटे से पन्या पप्पू हो जाएं। तो जो पहले साल चंद्रमुखी नजर आ रही थी, दूसरी तीसरी साल जो भद्रमुखी नजर आ रही थी, वहीं पर जब भीतर से कहती हैं मार्केट तो जा रहे सब्जी ले आना वरना घर में कदम नहीं रखने देंगे, फिर वही ज्वालामुखी नजर आती है। <laughs> बोलो जय सिया राम, जोर से बोलो। अच्छा, दूसरी बात, जिनकी शादी हो गई वो भी टेंशन में, जिनकी नहीं भई वे और ज्यादा टेंशन। हाँ, नारद जी बोले व्यास जी, हमारी माता जी बोली कि हे ज्योतिषी महाराज, ऐसा मुहूर्त बता दो कि बेटा की शादी हो जाए। नारद जी बोले हमारी टेंशन बढ़ गई। राग लिए रहो, आहा, टेंशन बढ़ गई। नारद जी बोले हमने प्रार्थना की परमात्मा से, हे प्रभु आप ही लाज बचाओ। नारद जी बोले भगवान ने हमारी सुन भी ली। क्या हुआ? बोले हमारी माताजी गौशाला गई और गौशाला में एक काले काले सांप ने काट लिया। सांप ने काटा और माताजी मर गई। नारद जी बोले महाराज, गांव वालों ने आकर बताया बेटा तुम्हारी माताजी मर गई। सो नारद जी बोले हमें इतनी खुशी हुई कि चलो ठुमका लगा लिया जाए, भगवान को धन्यवाद दे देंगे, चलो भगवान ने अब हमें भजन के लिए, भक्ति के लिए परम स्वतंत्र कर दिया। नारद जी बोले अगर ठुमका लगाएंगे तो गांव वाले कहेंगे बड़ा पागल बेटा है, अपनी मां के मरने पर ही नाचता है। महाराज मन को मारकर जितनी गृहस्थी थी सब माताजी की अंत्येष्टि क्रिया में लगा दी, तेरहवीं में लगा दी, और जिस तरफ संत गए हुए थे उसी तरफ हम भी चल दिए। अनुग्रहम मन्यमानः प्रातिष्ठम दिस्मुत्तराम, उत्तर दिशा की ओर गए तो महात्मा तो मिले नहीं, पर एक जगह जंगल में हम थक गए तो नारद जी बोले व्यास जी स्नात्वा पीत्वा हृदये नद्या उपसृष्टो गतश्रमः। हमने जलपान किया, जलपान किया। जिन ठाकुर जी का हम भजन कर रहे थे वही चितचोर मुरली मनोहर छलिया मनमोहन माधव, वही पीतांबरधारी मोर मुकुटधारी बनवारी गिरधारी नंदनंदन यशोदानंदन श्री कृष्णचंद्र भगवान चतुर्भुज रूप लेकर के बड़ी दिव्यमयी मूर्ति विग्रह के साथ हमारे हृदय में प्रकट हो गए। नारद जी कहते, व्यास जी उस रूप का क्या कहना। कस्तूरी तिलकम ललाट पटले वक्षस्थले कौस्तुभम नासाग्रे वरमौक्तिकम करतले वेणुकरे कंकणम। एक बात बताएं पंडित जी, संतों का संग धोखे से भी एक मिनट के लिए मिल जाए, सोई चित्त भगवान की तरफ मुड़ जाता है। एक मिनट, आकस्मात भी अगर महात्मा मिल जाए तो आकस्मात भी महात्माओं का मिलना लाभ है। और अगर किसी को संतों का संग मिल जाए तो क्या कहना, मेरा तार प्रभु से जोड़े ऐसा कोई संत मिले। नारद जी कहते महाराज हमारे अंदर भगवान ने दर्शन दिया और कुछ देर बाद अदृश्य हो गए। मन हमारा छटपटाने लगा, जैसे जल से अलग करने पर मछली फड़फड़ाती है, हमारा मन भी माधव के लिए वैसे ही फड़फड़ाने लगा। तब तक आकाशवाणी हुई, नारद जी अविपक्व कसायाणाम दुर्दशोहम कयोगिनाम। नारद जी बेटा अभी तुम पक्के चेला नहीं भये, पहले पक्के हो जाओ, पक्के चेला बन जाओ, पक्के साधक हो जाओ, पक्के हमारे भक्त बन जाओ, पक्के पक्के हमारे जिज्ञासु बन जाओ, पक्के हमारे याचक बन जाओ, तब तुमको हमारे रूप रस सुधा का आनंद मिलेगा। हाँ हाँ, तो नारद जी बोले, महाराज हमने प्रार्थना की कि अगर पक्के नहीं थे तो आपने दर्शन क्यों दिया? अब हमने दर्शन को पा लिया तो कोई दूसरा मन में भाता ही नहीं है। एक बात बोले, सुनो ध्यान से, ध्यान से सुनो। जो भी ठाकुर जी को एक बार देख लेगा फिर उसे दुनिया का कोई भी स्वरूप चित्तवा मन में नहीं भाता था, नहीं भाएगा। एक बार हमारे माधव को जो एक बार देख ले उसे फिर कोई नहीं भाता। मोहिनी मूर्तिया है माधव की मेरी, है? मोहिनी मूर्तिया है माधव की मेरी, प्यारी सूरतिया है, प्यारी सूरतिया है माधव की मेरी, मोहिनी मूर्तिया है माधव की मेरी, मोहिनी
मूर्तिया है माधव की।
नारद जी बोले, व्यास जी कालांतर में प्रलय पड़ा, प्रलय में सारे संसार को भगवान ने अपने उदर में रखा, हमको भी समाहित कर लिया। लेकिन उतने संत संग के प्रभाव के कारण हम जो दासी पुत्र थे, लेकिन संतों का संग उतने क्षण मिलने के कारण दूसरा जन्म हमारा ब्रह्मा पुत्र नारद के रूप में हुआ।